हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम सभी लोग पढ़ने वाले हैं Economic का chapter sector of the Indian economy. तो चलिए पढ़ते हैं। इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले इस चैप्टर का मतलब समझेंगे। यहाँ पर सेक्टर का मतलब है कि जहाँ पर ढेर सारे लोग यानी कि बहुत सारे लोग जो प्रोड्यूस करते हैं गुड्स एंड सर्विसेज को। इसका मतलब यह है कि जहाँ पर ढेर सारे सामानों और सर्विसेज को दिया जाता है, इसी को हम सेक्टर बोलते हैं। इंडियन का मतलब है भारतीय और Economic का मतलब है कि एक्टिविटी है कोई, और यहाँ पे Economic को दो पार्ट में बांटा गया है, Economic एक्टिविटीज और non economic activities. Economic activities ऐसे चीज जिसमें आप कुछ इनकम को जनरेट कर सकते हो, और नॉन Economic एक्टिविटीज का मतलब इसका उल्टा, जिसमें आप पैसे जनरेट नहीं कर सकते। और जो अपना इंडिया का Economic Sector है इसको क्लासिफाइड किया जाता है on the basis of nature, primary, secondary and tertiary sector. On the basis of work condition, organised, unorganised sector. On the basis of ownership, public and private sector. तो यहाँ पर जो अपना इंडिया का Economic Sector है इसको मेनली तीन पार्ट में ही डिवाइड किया जाता है, यानी कि क्लासिफाइड किया जाता है। आपको चिंता करने वाली बात नहीं है, हम सभी का मतलब समझेंगे, primary, secondary, organised, unorganised, public, private, सभी का मतलब समझेंगे। अगर आपने इन सबका मतलब समझ लिया तो आपका पूरा चैप्टर यहीं पर खत्म हो जाएगा। तो आइए सभी का एक एक करके मतलब जानते हैं, जिससे आपको चैप्टर पूरा समझ में आ जाए। स्टार्ट करते हैं Primary Sector से। इस वाले सेक्टर में क्या होता है कि जहाँ पर ज़्यादातर प्रोडक्ट को ऑब्टेन किया जाता है, यानी कि लिया जाता है नेचर को एक्सप्लॉइट करके। सिंपल सा मतलब है कि नेचर को डिस्ट्रॉय करके हम प्रोडक्ट को बनाते हैं। इसका मतलब यह हुआ कि ऐसी एक्टिविटी जिसमें हम नेचुरल प्रोडक्ट को यूज में लाते हैं, जैसे कि rice, wheat, dairy products, mining, fisheries, forestry and mineral extraction. और यह जो सेक्टर है यह बेस है अदर प्रोडक्ट का, यानी कि इसके अलावा कोई और प्रोडक्ट बन ही नहीं सकता। एक एग्जांपल लेते हैं। आपको जो वीट है यह बिलोंग करता है Primary Sector से। अगर वीट ही ना दे तो यह सेकेंडरी या Tertiary Sector यहाँ पर बिस्किट को बना ही नहीं पाएँगे। इसका मतलब यह हुआ कि यह चीज बहुत ज्यादा प्राइमरी है, यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट है, मेरा मतलब कि कंपल्सरी है। इस वजह से इसको Primary Sector नाम दिया गया है। इस सेक्टर में ज़्यादातर प्रोडक्ट जो बनाए जाते हैं यह एग्रीकल्चर रिलेटेड से बनाए जाते हैं, इसीलिए इस सेक्टर को एग्रीकल्चर सेक्टर के नाम से भी जाना जाता है। हमने यह पढ़ लिया, अब Secondary Sector के बारे में बात करते हैं। इस वाले सेक्टर में यह होता है कि नेचुरल प्रोडक्ट को चेंज किया जाता है अदर फॉर्म ऑफ प्रोडक्ट में इंडस्ट्रियल एक्टिविटी के तौर पर, यानी कि इंडस्ट्रियल एक्टिविटी का उपयोग कर कर। लेकिन हम ऐसा क्यों करते हैं? हम ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि जो नेचुरल प्रोडक्ट होते हैं हम इनको डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते हैं, तो इसीलिए हमें ओरिजिनल फॉर्म में से इसको चेंज करना पड़ता है किसी और फॉर्म में, जिससे हम इसको आसानी से उपयोग कर पाए। आप एग्जाम्पल से समझिए ताकि आपको अच्छे से समझ आए। आप खुद बताओ, जो सॉइल है, क्या आप सॉइल से डायरेक्टली हाउस बना सकते हो?
एग्जैक्टली नहीं बना सकते। यहाँ पर जो सॉइल है इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा ब्रिक्स में, फिर हम इसको यूज़ कर सकते हैं हाउस में ताकि घर अच्छे से बन पाए। तो यहाँ पे जो सॉइल है ये आपका Primary Sector है और जो यहाँ पे ब्रिक्स है इसको Secondary Sector ने बनाया। और यहाँ पे जो आपका सॉइल है ये आपका नेचुरल प्रोडक्ट है और जो ब्रिक्स है ये आपका एक अदर फॉर्म ऑफ प्रोडक्ट्स है। इसी प्रकार एक और एग्जांपल है, क्या आप कॉटन से डायरेक्टली फैब्रिक बना सकते हैं यानी कपड़े बना सकते हैं? आपका आंसर होगा नहीं। तो इसी वजह से जो कॉटन है इसको पहले हम धागे यानी कि यार्न में कन्वर्ट करते हैं, उसके बाद हम उसके कपड़े सिलते हैं यानी कि फैब्रिक बनाते हैं। इन्हीं सब की वजह से इस सेक्टर को इंडस्ट्रियल सेक्टर के नाम से भी जाना जाता है। हमने इन दोनों के बारे में पढ़ लिया है, अब बात करते हैं Tertiary Sector के बारे में। यह जो सेक्टर है यह कुछ बनाता नहीं है यानी कि कोई सामान नहीं बनाता है, बल्कि यह सपोर्ट करता है प्राइमरी एंड Secondary Sector को। इसका भी कुछ एग्जांपल लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ आए। सपोज करिए जो Primary Sector है इसने कुछ बनाया यानी कि प्रोड्यूस किया और इसको मार्केट में लेकर जाना है, तो यह कौन लेकर जाएगा? यह Tertiary Sector ही लेकर जाएगा। इसी प्रकार Secondary Sector ने कुछ बनाया तो इसको भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी कि मार्केट में जाए यानी कि मार्केट तक पहुंच जाए, तो यह कौन लेकर जाएगा? Tertiary Sector. इसका मतलब यह हुआ कि यह जो दोनों सेक्टर हैं इनको ज़रूरत पड़ती है सर्विस की। सर्विस का मतलब जैसे कि ट्रांसपोर्टेशन। यह जो सेक्टर है और भी सर्विसेज को प्रोवाइड कराता है जैसे कि teacher, doctor, lawyer, communication, plumber, electrician, borrow money. तो यह कुछ एग्जाम्पल थे आपके Tertiary Sector के। हमने जो पढ़ा फटाफट से Quick Revive कर देते हैं। अभी हमने पढ़ा कि Primary Sector को एग्रीकल्चर सेक्टर के नाम से जाना जाता है, Secondary Sector को इंडस्ट्रियल सेक्टर के नाम से और Tertiary Sector को सर्विस सेक्टर के नाम से जाना जाता है। अब इनको फटाफट से कंपेयर कर लेते हैं, तो अपनी टॉपिक बन जाती है कंपेयरिंग द थ्री Sectors. यहाँ पर primary, secondary and Tertiary Sector सब लोग साथ में आते हैं और प्रोड्यूस करते हैं large number of goods and services देते हैं। मतलब कि लोग साथ में आते हैं और ढेर सारा प्रोडक्ट यानी कि सामान बनाते हैं और सभी को सर्विसेज भी देते हैं। यहाँ पर बड़ी संख्या में लोग काम भी करते हैं। Only the value of final goods and services are added, यानी कि यहाँ पर सिर्फ आपका फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज ही ऐड होती है। एग्जाम्पल से समझते हैं। एक किसान है जिसने अपने वीट को मिल ग्राइंडर के पास बेचा आठ रुपए पर किलोग्राम के हिसाब से और मिल ग्राइंडर ने इसका आटा बनाकर बिस्किट कंपनी को बेचा दस रुपए पर किलोग्राम के हिसाब से। और जो बिस्किट कंपनी है इसने आटा को यूज किया, शुगर, ऑयल इसने यूज करके बिस्किट को बनाया। और ये जो बिस्किट कंपनी है ये अपने बिस्किट को बेचती है मार्केट में पंद्रह रुपए पर पैकेट के हिसाब से। और यहाँ पे जो बिस्किट कंपनी है इसने यूज किया शुगर, ऑयल और बहुत चीजों को, इसको हम इंटरमीडिएट गुड्स बोलते हैं, यानी कि ये ऐसा गुड्स है जिसको हम फाइनल गुड्स बनाने के लिए यूज करते हैं। अगर आपने फोकस किया हो तो यहाँ पर शुगर, ऑयल के पैसे ऐड नहीं किए गए, हमने बिस्किट का दाम ही बता दिया पंद्रह रुपए पर पैकेट के हिसाब से। तो इससे हमें यह पता चलता है कि सिर्फ हमारी फाइनल गुड्स की ही वैल्यू को ऐड किया जाता है और यह जो आपका फाइनल प्रोडक्ट है वो आपका GDP में कैलकुलेट होता है। GDP क्या है? GDP ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है। यहाँ पर यह होता है कि जितनी भी value of final goods and services produce हुई है एक कंट्री में और एक साल के अंदर, वही सब कुछ आपके कैलकुलेट किया जाता है GDP में। सिंपल शब्दों में बोलूं तो इन थ्री सेक्टर में जितनी भी final goods and services produce हुई हैं एक साल के अंदर एक ही देश में, यही आपका GDP में कैलकुलेट किया जाता है और इस GDP को कैलकुलेट किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। अब बढ़ते हैं आगे, Historical Changes in Sectors. इसमें हम पढ़ेंगे कि सेक्टर में कैसे कैसे चेंजेस आए। अगर हम सामान्य रूप से डेवलप्ड कंट्रीज को देखें तो वहां पर शुरुआती समय में Primary Sector एक वेरी इंपॉर्टेंट सेक्टर रहा है इकोनॉमिक एक्टिविटी पर, लेकिन फिर भी लोग Primary Sector को छोड़कर अदर एक्टिविटी की तरफ शिफ्ट हो रहे थे। इसका रीजन है यहाँ पर जो मेथड था फार्मिंग का वो चेंज हो चुका था, जहाँ पर more food was produce than before, यानी कि पहले से अब के समय में बहुत ज्यादा फूड प्रोड्यूस होने लगा था। Number of craft person and trader increase हो गए, जहां पर बाइंग एंड सेलिंग एक्टिविटीज भी इंक्रीज हो गई। यहाँ पर मेन कारण यह था कि यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज थी। इन्हीं सब की वजह से लोग अदर एक्टिविटीज की तरफ शिफ्ट हो रहे थे। कुछ ऐसे भी थे जो शिफ्ट हो रहे थे Primary Sector से Secondary Sector की तरफ। क्यों, आइए जानते हैं। मेन रीजन यह रहा होगा कि यहाँ पर न्यू मेथड ऑफ मैन्युफैक्चरिंग को इंट्रोड्यूस किया गया, यानी कि कुछ नया ही इंट्रोड्यूस कर दिया गया था इस फील्ड में। यह भी रीज़न है कि यहाँ पे फैक्ट्रीज भी आने लगी थी और यह ग्रो भी होने लगी थी। यह भी रीज़न है कि यहाँ पे जो गुड्स बनते थे यानी सामान बनते थे फैक्ट्रीज में, वो काफ़ी सस्ते बनते थे। इन्हीं सब की वजह से Secondary Sector एक इम्पॉर्टेंट सेक्टर बना। और कुछ ऐसे भी थे जो शिफ्ट हो रहे थे Secondary Sector से Tertiary Sector की तरफ। यहाँ पर यह देखा गया है कि पिछले सौ वर्षों से लोग शिफ्ट हो रहे थे Secondary Sector से Tertiary Sector की तरफ, वो भी डेवलप्ड कंट्रीज में। और इन्हीं सबको देखते हुए Tertiary Sector एक इंपॉर्टेंट सेक्टर बना in the term of production and employment, यानी कि ये जो सेक्टर है बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन भी किया और सभी को रोजगार यानी Employment भी दिया। नेक्स्ट टॉपिक है अपनी Rising Importance of Tertiary Sector, यानी कि यहाँ पर जानेंगे कि क्या इंपॉर्टेंस थी जो कि Tertiary Sector बहुत ज़्यादा राइज यानी कि बहुत ज़्यादा ग्रोथ हुई इसकी। इस सेक्टर की जो ग्रोथ है ये रैपिडली ग्रोथ यानी कि बहुत तेजी से ग्रोथ हुई इसकी in the term of production, यानी प्रोडक्शन के मामले में यह बहुत तेजी से ग्रोथ किया है। और यह जो सेक्टर है अब बन चुका है लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर GDP का, यानी कि GDP में बहुत ज्यादा योगदान इसने दिया है। यह जो सेक्टर है इसने प्रोवाइड किया है बेसिक सर्विसेज, यानी कि दिनचर्या के जीवन में जो उपयोग होती रहती हैं यह सब उसने प्रोवाइड किया, जिससे इसकी और भी ज़्यादा ग्रोथ हुई, जैसे कि hospitals, educational institute, post and telegraph services, transport, police station, courts and etcetera. इसने डेवलपमेंट किया है एग्रीकल्चर एंड इंडस्ट्री का सर्विसेज प्रोवाइड करके, जैसे कि ट्रांसपोर्ट, storage, banking, insurance and बहुत भी चीज़ें। अभी मैंने आपको बताया कि जो यह सेक्टर है यह लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर है GDP में। इसका मतलब यह है कि इसने राइज भी किया है इनकम लेवल को और इसने इंट्रोड्यूस किया न्यू सर्विसेज को। इस सेक्टर ने ओवर द लास्ट डिकेड यानी कि पिछले 10 साल में इसने न्यू सर्विसेज को ऐड किया, मेरा मतलब कि इंट्रोड्यूस किया। Services like information technology, communication technology, यह जो सेक्टर है यह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन गए हैं। लेकिन इस सेक्टर में एक प्रॉब्लम है, यहाँ पर डिस्पैरिटीज यानी कि भेदभाव देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर इस पर्सन को इसके एबिलिटी के हिसाब से ही पैसे दिए जाते हैं। इसका मतलब यह है कि अगर आप इस सेक्टर में जॉब लेना चाहते हैं तो आप स्किल्ड एंड हाईली एजुकेटेड रहेंगे तभी आपको इसमें जॉब मिलेगी और तभी आप अच्छे खासे पैसे कमा पाएंगे। यहाँ पर कुछ ऐसे भी हैं जो अच्छा खासा पैसा अर्न नहीं कर पाते हैं, जैसे कि shopkeeper, transport person, vendor, vegetable seller. आपको यहाँ पे डाउट आ रहा होगा, भैया ने बोला skill and highly educated, but यहाँ पे सब्जी बेचने वाला कैसे? मेरे भाई मेरी बहन, मान लीजिए जो सब्जी बेचने वाला है यह बहुत पढ़ा लिखा नहीं, लेकिन इसके पास स्किल तो है सब्जी बेचने का। और यहाँ पे एक बात को नोट करिएगा, कुछ ऐसे भी पीपल हैं जहाँ पर इनको रेगुलर जॉब्स नहीं मिलती है और ना इनको रेगुलर इनकम मिलता है। एग्जाम्पल आप वेजिटेबल सेलर का ही ले सकते हैं, इसकी सब्जी कभी बिकेगी कभी नहीं बिकेगी। और अगर आपको यहाँ तक चैप्टर समझ आया तो प्लीज़ मेरी मेहनत के लिए एक लाइक और एक सब्सक्राइब कर दो, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। बढ़ते हैं अगले टॉपिक पे, where are most people employed. यहाँ पर जानेंगे कि कहाँ पर लोग ज़्यादा रोजगार यानी कि एम्प्लॉयड है। जो आपका Primary Sector है यह एक बिगेस्ट एम्प्लॉयर है, यानी कि more than half of the workers यहीं पर काम करते हैं। इसका मतलब यह है कि आधा से ज़्यादा लोग Primary Sector में ही काम करते हैं। अगर हम Secondary Sector और Tertiary Sector का देखें तो यह एक लोवेस्ट एम्प्लॉयर है, यानी कि इसने कम लोगों को ही रोजगार दिया है। रीजन यह है कि यहाँ पे जॉब्स अवेलेबल ही नहीं है। यही हम Secondary Sector में देखें तो यह जो सेक्टर है इसने प्रोडक्शन ऑफ गुड्स को इंक्रीज किया है 9 टाइम्स और एम्प्लॉयमेंट को इंक्रीज किया है 3 टाइम्स। इसी प्रकार जो Tertiary Sector है इसने प्रोडक्शन ऑफ गुड्स को इंक्रीज किया है 14 टाइम्स और एम्प्लॉयमेंट को इंक्रीज किया है 5 टाइम्स। इन सभी को GDP के मामले में देखा जाए तो जो अपना Primary Sector है इसने लेस कंट्रीब्यूट किया है और यहाँ पे जो अपना दो सेक्टर है इसने मोर कंट्रीब्यूट किया है। अब आगे बढ़ने से पहले एक टर्म को समझते हैं, उसके बाद आगे का टॉपिक कंटिन्यू करते हैं। Underemployment या Disguised Unemployment. इस टर्म का मतलब है कि एक ऐसा पर्सन जो देखने में एम्प्लॉयड यानी कि रोजगार लग रहा है, लेकिन असल में यह अनएम्प्लॉयड है यानी कि बेरोजगार है। एग्जाम्पल के तौर पे इंडिया, यह जो Disguised Unemployment है यह मेनली एग्रीकल्चर में देखने के लिए मिलता है। मैं एग्जाम्पल से समझाता हूँ और भी अच्छा समझ आएगा। एक फील्ड है जहाँ पर खेती करने के लिए 2 लोगों की जरूरत है और इसमें 5 लोग काम कर रहे हैं, मतलब कि यहाँ पे जो 3 लोग हैं ये बेकाम के हैं, यानी कि इन 3 लोगों के रहने और ना रहने से खेती में कोई भी प्रोडक्शन इंक्रीज नहीं होगा और ना ही घटेगा। यानी कि देखने में तो ये एम्प्लॉयड लग रहे हैं लेकिन यह असल में अनएम्प्लॉयड है। यही हम Underemployment Urban areas यानी कि शहरों के इलाका में देखें तो यहाँ पर जो कैजुअल वर्कर्स जैसे कि अपने painters, plumbers, repair person, vegetable seller, street vendor, ये ऐसे लोग हैं जिनको कभी काम मिलता है कभी काम नहीं मिलता है, लेकिन असल में यह देखने में रोजगार ही लगते हैं। अब अगली topic, how to create more employment, यानी कि क्या क्या किया जा सकता है कि रोजगार यानी कि एम्प्लॉयमेंट बढ़ जाए। आइए जानते हैं। अपनी जो गवर्नमेंट है ये पैसे खर्च कर सकती है बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए विलेज एरिया और अर्बन एरियाज का। यहाँ पर जैसे कि रोड्स को बना सकती हैं और भी बहुत कुछ सुधार सकती हैं। और जितनी भी बैंक हैं या पैसे यानी कि लोन प्रोवाइड करा सकते हैं लो इंटरेस्ट रेट पे, जिससे लोग लोन लेकर स्टेबल हो सके। अपनी जो गवर्नमेंट है यह कंस्ट्रक्ट यानी कि बनवा सकती है डैम्स और कैनाल्स, जिससे उनको इरिगेशन सिस्टम मिल पाए, यानी इरिगेशन का फैसिलिटीज उनके पास हो पाए, जिससे ये खेती करके पैसे कमा सके या फिर अपना जीवन काट सके। यही नहीं बल्कि जो सरकार या गाँव के इलाके में रोड्स को अच्छे तरीके से बनवा सकती है, जिससे कुछ नहीं तो कम से कम एक छोटी सी ट्रक यहाँ पर जा सके हर जगह, जिससे लोग अपने मार्केट को बढ़ावा दे पाए। अपनी सरकार यह भी कर सकती है कि कोल्ड स्टोरेज ओपन करवा सकती है, जिससे फार्मर अपने प्रोडक्ट को स्टोर कर सकें, जैसे कि पोटेटोज, ऑनियंस, और जब इन प्रोडक्ट का प्राइस अच्छा खासा मिल रहा हो इनको तो यह सेल कर सकें, जिससे यह अच्छा खासा पैसा ही अर्न कर सकें। और जॉब को क्रिएट किया जा सकता है एजुकेशन सेक्टर में। अपनी जो 60% जनता है यह बिलोंग करती है एज ग्रुप 5 टू 29 इयर्स के बीच में, और इसमें से सिर्फ 51% लोग ही स्कूल को अटेंड करते हैं, यानी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में जाते हैं। अगर सभी चिल्ड्रेन अटेंड करने लगे स्कूल एंड कॉलेजेस को, तो यहाँ पे मोर टीचर्स यानी ज़्यादा से ज़्यादा टीचर्स की ज़रूरत पड़ेगी और बिल्डिंग की भी ज़रूरत पड़ेगी, और टीचर को हायर किया जाएगा जिससे टीचर एम्प्लॉयड हो पाएगा। और बिल्डिंग भी चाहिए तो बिल्डिंग बनवाने के लिए लेबर को हायर करना पड़ेगा, जिससे लेबर कहीं ना कहीं एम्प्लॉयड हो पाएगा। एक स्टडी की गई है प्लानिंग कमीशन के द्वारा, यानी अब इसका नाम है नीति आयोग। यह बोलती है कि 20 लाख जॉब्स क्रिएट हो सकते हैं सिर्फ एजुकेशनल सेक्टर में ही। एक बात और नोट करिएगा, नीति आयोग ये भी बोलती है कि 35 लाख जॉब्स क्रिएट कर सकते हैं इन द टूरिज्म, यानी कि टूरिज्म के फील्ड में 35 लाख लोग रोजगार बन सकते हैं, ऐसा नीति आयोग का मानना है। यही नहीं बल्कि जॉब्स को क्रिएट किया जा सकता है हेल्थ केयर सेक्टर में भी। अगर इसको बढ़ावा दिया जाए तो more doctors, nurses, health workers की जरूरत पड़ेगी, जिससे यहाँ पे भी एम्प्लॉयमेंट बनाया जा सकता है। अब बात कर लेते हैं MGNREGA के बारे में। इसका फुल फॉर्म है Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act. इसको पास किया गया था 23 अगस्त 2005 में। इस चीज को सेंट्रल गवर्नमेंट इंप्लीमेंट यानी कि लॉन्च करती है राइट टू वर्क के लिए 625 डिस्ट्रिक्ट में। इन्हीं सब की वजह से इसको MGNREGA 2005 के नाम से पुकारा जाता है। यह जो स्कीम है गवर्नमेंट इसमें गारंटी से बोलती है कि मैं आपको 100 दिन के लिए वर्क दूंगा। अगर गवर्नमेंट 100 दिन के लिए वर्क नहीं दे पाती है तो जो सरकार है इनको अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस देगी, मतलब कि इनको फिर भी पैसे मिलेंगे चाहे यह काम करें या ना करें।
अब हमने इन सब के बारे में पढ़ लिया है। अब बढ़ते हैं ऑर्गेनाइज्ड एंड अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर की तरफ। ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर का मतलब है related to government work, unorganised sector का मतलब है रिलेटेड टू प्राइवेट वर्क। यहाँ पर रजिस्टर्ड एंड मॉनिटर्ड किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा। वही दूसरी तरफ outside the control of government, यानी कि गवर्नमेंट के हाथ में नहीं होता है कंट्रोल करना। यहाँ पे जो रूल्स एंड रेगुलेशन है यह सेटअप किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा और यहाँ पर कोई रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो नहीं किया जाता है। Terms of employment are regular, लेकिन यहाँ पर terms of employment are not regular. यहाँ पर आपको जॉब सिक्योरिटी मिल जाती है और दूसरी तरफ आपको जॉब सिक्योरिटी नहीं मिलती। यहाँ पर आपको फिक्स इनकम मिलता है, यहीं पर आपको फिक्स इनकम नहीं मिलता है। ऑर्गेनाइज सेक्टर में आपको एक्स्ट्रा अलाउंसेस भी मिलते हैं, जैसे कि फंड, बोनस और छुट्टियों के पैसे भी मिलते हैं, बट यहाँ पर आपको कोई एक्स्ट्रा अलाउंस और छुट्टियों के पैसे नहीं मिलते हैं। ऑर्गेनाइज सेक्टर में कौन-कौन है, जैसे कि अपने डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, टीचर्स। और यहाँ पर अनऑर्गेनाइज सेक्टर में देखा जाए तो यहाँ पर वेजिटेबल सेलर्स, स्ट्रीट वेंडर्स और न्यूज़पेपर वेंडर्स। अब यहाँ पे जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में ना ही तो उनको छुट्टी के पैसे मिलते हैं, ना ही बोनस मिलते हैं और ना ही इनको अच्छी खासा तनख्वाह मिलती है। तो इनको तो बचाना पड़ेगा ना, तो अपनी टॉपिक बन जाती है how to protect workers in unorganised sector. यहाँ पर क्या हो सकता है कि जो गवर्नमेंट है यह फिक्स कर सकती है minimum wages rates of working hour, यानी कि जो गवर्नमेंट है यह फिक्स कर सकती है इनकम की इससे कम पैसे वर्कर्स को नहीं दिया जाना चाहिए और इससे ज्यादा वर्किंग हावर्स इनको नहीं कराया जा सकता है। गवर्नमेंट यह भी कर सकती है कि लोगों को सस्ते दामों पर लोन प्रोवाइड कर सके, जिससे लोन का पैसा लेकर वह खुद का बिजनेस या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हो पाए। गवर्नमेंट यह भी कर सकती है कि उनको चीप और अफोर्डेबल बेसिक सर्विस, यानी कि जो दिनचर्या लाइफ में यूज होती हैं जैसे कि एजुकेशन, हेल्थ, ये सब सस्ते दामों पर इनको प्रोवाइड किया जा सके। जो सरकार है प्रोवाइड करा सकती है ration at a lowest cost through ration shop. Government यह भी कर सकती है कि यहाँ पे न्यू लॉस को बनाया जा सके जिससे इनको प्रोविजन मिल सके ओवर टाइम का, पेड लीव और लीव्स ड्यू टू सिकनेस, यानी कि बीमारी के कारण छुट्टी। इसका मतलब यह है कि अगर कोई कंपनी इनसे काम करवा रही है तो इनको ओवर टाइम के भी पैसे दें, छुट्टियों के भी पैसे दें, और अगर बीमार के कारण छुट्टी होती है उनकी तब भी उनको पैसे दें। अब बचा है आपका on the basis of ownership, तो बढ़ते हैं पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर की तरफ। पब्लिक सेक्टर में जो सब एसेट होते हैं, यानी कि जो कंपनी है यह मैनेज की जाती है गवर्नमेंट के द्वारा, और वही दूसरी तरफ जितनी भी एसेट्स हैं यानी कंपनी हो गई, बिल्डिंग हो गई और बहुत चीजें हो गई, यह मैनेज नहीं किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा। यहाँ पर जितनी चीज़ें हैं मैनेज की जाती हैं गवर्नमेंट के द्वारा, और यहाँ पे जितनी चीज़ें हैं मैनेज नहीं की जाती गवर्नमेंट के द्वारा, बल्कि एक प्राइवेट इंडिविजुअल के द्वारा मैनेज किया जाता है। सिंपल शब्दों में बताऊं, जो प्राइवेट सेक्टर है यह एक प्राइवेट इंडिविजुअल यानी किसी कंपनी का एक मालिक होगा, इसके ही द्वारा सब कुछ मैनेज किया जाएगा, और पब्लिक सेक्टर में यह गवर्नमेंट करेगी सब, ठीक है। यहाँ पर मेन फोकस यह होता है कि सभी को वेलफेयर स्कीम प्रोवाइड किया जा सके। वही दूसरी तरफ इनका मेन फोकस यानी कि मकसद होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमा सके। पब्लिक सेक्टर के कुछ एग्जाम्पल हैं रेलवेज, पोस्ट ऑफिस और वही टिस्को एंड आरआईएल। बाकी Tata iron and steel company यानी कि टिस्को का मालिक कौन है ये आप कमेंट करके बता सकते हैं। अब गवर्नमेंट की इन पे रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या बनती हैं ये भी जानते हैं। गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी यह है कि यह ज़्यादा से ज़्यादा पैसे खर्च करे कंस्ट्रक्शन करने में, roads, bridge, railways, harbours, generating electricity करवाने में और प्रोवाइड कराना इरिगेशन थ्रू डैम्स। जो गवर्नमेंट है यह क्या कर सकती है कि यह वीट एंड राइस यानी चावल और गेहूं खरीद सकती है किसानों से अच्छे दामों पर और इनको बेचे जो अफोर्ड नहीं कर पाते थे चावल और राइस को, अब यह खरीद पाए सस्ते दामों पर। सबसे ज्यादा गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी यह बनती है कि यह proper school, quality education, health and education facilities को प्रोवाइड करे और गवर्नमेंट प्रोवाइड कर सकती है facilities such as safe drinking water, housing facilities for the poor, food and nutrients, caring of poorest यानी कि गरीबों की देखभाल। और मैंने आपको बोला था अगर आपने यह डिटेल्स में पढ़ लिया तो आपका चैप्टर यहीं पे एंड हो जाएगा और आपका चैप्टर एंड भी होता है। अगर आपको इस चैप्टर का नोट्स चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को विजिट कर सकते हैं जहां पर आपको नोट्स बिल्कुल फ्री में मिलेंगे। और तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम and take care, bye bye.